अजमेर के नसीराबाद में ATM से राशी नहीं निकालने पर मरीज के परिजन परिशान नजर आए एक और जहां बैंक वोगदाओं को तुरंद रुपया देने के लिए 24 घंटे ATM मशीन की सेवाय देती है तो वहीं दूसरी और स्टेट बैंक के ATM से रुपय नहीं निकलने से मरीज के परिजन दरदर भटकने को मजबूर है ऐसा ही एक मामला नसीराबाद का सामने आया है जहां मोची बाजार निवासी अशोक कुमार अपने पिता की इलाज के लिए SBI बैंक के ATM से 15,000 रुपय निकालने पहुँचा जहां शोक कुमार के खाते से 15,000 तो कम हो गए लेकिन ATM से 15,000 रुपय निकले ही नहीं पेडित ने कस्टमर के एर पर मामले की सूशना दर्च कराई जिसके बाद बैंक मेनेजर के पास अपनी फर्याद लेकर पहुचा लेकिन वहां से भी उसे चलता किया पेडित ने बताया कि उसे अपने पिता को दिखाने के लिए रुपयों की सक्त जरूरत है और ऐसे में कोई भी घटना घटती है तो इसकी समस्त जिम्यदारी बैंक प्रशासन की होगी मैंने पंदरा जोर पे निखाने मेरी पिताजी भी बिमार है उनकी इलाज के लिए उस एट टेम से मेरी राशी कट गई लेकिन पैसा मेरे हाथ में नहीं आया उक्त जानकरी के लिए मैंने मेनिजर से संपरक करना चाहा लेकिन मेनिजर मुखे में मुझद नहीं था दूसर दिन मैंने मेनिजर से संपरक करा तो मेनिजर ने बोला कि आपके 24 गंटों में आपके अकॉर्ण में आपस पेसे आ जाएंगे मैंने उनको लिखित में अपनी शिकायद दर्च करानी चाही लेकिन उन्होंने ये पल्ला जाड़ दिया कि आप इसे ओनलाइन शिकायद दर्च कराए देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें साथी बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन